अगर आपने भी नया CST Center open किया है, यानि कि आपने CST के लिए apply किया है और आपका CST ID password आ चुका है, और आप अपने CST ID password से digital स्या पोटल पर login करते हैं, तब आपको कियोस का data update and short survey का option दिखाई देता है, यानि कि आपको short survey data को feel करना होता है, तो आप short data को कैसे feel करेंगे, यान इसकी complete process इस वीडियो मैं आपको बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पर बने रहे हैं, simply सबसे पहले आप अपने digital स्या पोटल को अपने mobile में या computer में open करेंगे, open करने के बाद आप अपना id and password और capture feel करके sign in करेंगे, यानि कि आप अपने digital स्या पोटल को login करेंगे, चलिए हैं आप हम id and password feel कर लेते हैं, उसके बाद capture code को feel करके यहाँ पे sign in के option पे click करेंगे, यानि कि login कर लेंगे, जैसे हम login करते हैं, जैसे हम sign in के option पे click करेंगे, का data update and short survey and kiosk data update और यहां पर बताया गाए कि कि सर्गेस आपको फील करना है तो चलिए यहां पर क्यों का क्यों का एड्रेसन सर्वे को फील करना है तो उपर में आपका CSA Center का नाम यहां पर लिखा रहेगा यानि कि automatic यहां पर रहेगा उसके बाद state का नाम यहां पर रहेगा simply सबसे पहले आपको अपने डिस्टिक का चैन कर लेना है डिस्टिक का चैन यहां पर आपको कर लेना है कौन से जीले से आप है यानि कि आपका कौन से जीले का CHC है, तो जिले का है, आप यापटाउ चायन करना है, आप जिले का चायन करेंगे, उसके बाद location, यदि कि आप urban की id है, या rural की id है, आपका शेहर्स का id है, गाउं का id है, टो see an urban याणि की शेहर का है, तो urban select करें, हमारा रूरल का है यानि कि गाओं का है तो हम रूरल का option चूज करेंगे उसके बाद आपको सब डिस्टिक का chain करना है Sub District आपका Block जो लगता है उसका Chain करना है उसके बाद Select पंचायत का Chain करना है, उसके बाद आपको अपने Village का Chain करना है, उसके बाद आपको यहां पर पिन कोड यहां पर फील करने के बाद सब्मीट का जो ओफिन आपको निचे दिखाए देगा simply आपको kiosk data में fill करना है और submit पे click करना है click करते हैं आप short survey में चले जाएंगे जिसमें आप देखेंगे do you regular transaction on digital server portal यहनी कि आप digital server portal में regular transaction करें तो इसके लिए आपको यहाँ पे yes पे click करना है आप no नहीं करें यहाँ पे yes पे आपको click करना है student in viewer area district यहनी कि PMG दिश्या application useful project है इसमें अपने एरिये में student aid करके अच्छा कासा यहाँ पे काम कर सकते हैं इसके लिए आप second वाले option पे भी yes करेंगे third वाल आप देखेंगे have you installed the DigiPay application and do use the service regularity DigiPay आप application install करके regularity बनाए रखें इसके लिए yes करेंगे चोति नमर पर देखेंगे do you available the banking bank meter service offered by CSA SPV इस पर भी आप yes करेंगे उसके बाद पांचे नमर पर देखेंगे देखेंगे do you have a iris device अगर आपके पास iris device है तो आप yes पर क्लिक करेंगे अन्य था no पर क्लिक करेंगे उसके बाद देखेंगे do you have a fingerprint device अगर आपके पास fingerprint device है तो yes करेंगे अन्य था आप no पर क्लिक करेंगे उसके बाद देखेंगे do you have a printer for printing receipt for the transition करते तो receipt देते तो yes करेंगे अन्य था no पर क्लिक करेंगे उसके बाद देखेंगे do you sanitizer your center everyday in the covid outbreak आप sanitizer का होपीोग करते हैं तो आप yes करेंगे आन्य था आप no करेंगे उसके बाद देखेंगे Do you maintain social distancing room at your center आप social distancing का अपने center पर पालन करते हैं तो yes करेंगे अन्यट आप यहाँ पे no पर click करेंगे next देखेंगे do you check the temperature and giving sanitizer to the customer before allowing them on the enter the center याई कि sanitizer और temperature का आप पालन करते हैं तो yes करेंगे अन्यट आप no पर click करेंगे उसके बाद देखेंगे do you allow the customer in your center without mask विताउ smart के अगर आप center पर किसी customer को आने देते हैं तो yes पर आप क्लिक करेंगे अन्यत आप no पर क्लिक करके submit करेंगे तो यहाँ पर no पर क्लिक करना है और submit पर क्लिक करना है क्लिक क्लिक और क्लिक करेंगे